go अलो एब्रिवान इस्य विडियो में देखेंगे एक 117 सेमस्टर केमस्ट्री ट्रेटिकल का स्लेवर्स क्यों 232 सेमस्टर में बायो केमिकल एनालाईसिस केम्सट्री ट्रेट कल्ल में करना है ठीक है झसलिए आपको 100 माक्स दिये जाएंगे तो 100 मांकस आपको प्रेटिकल के लिए और 100 marks आपको theory part के लिए रहेंगे तो आज इस वीडियो में प्रेटिकल के विसे में बात करेंगे तो प्रेटिकल में 100 marks वह दो पार्ट में distributed है 25 plus 75 तो हम दोनों ही देखेंगे कि आप कैसे मिलेगा और उसका slavus देखेंगे और marks distribution देखेंगे तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि आपको 25 नमबर के लिए क्या करना होगा 25 नमबर जो है आपका divided है वाइबावायस, मौक टेस्ट और और अभर और परफॉर्मेंस पे आपको प्रेटिकल के रूप में एजामनर आएगा जो है युनिस्टिक एजाम के बाद तब होगा तो देखिए उसके लिए आज हम लोग देखेंगे स्लिवर्स क्या है तो पहला यूनिट आपका जो रहेगा वह है क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव एनलाइसिस तो इसके बाद दूसरा यूनिट है क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटिटिव एनलाइसिस ऑफ प्रोटीन अमाइनो एसिट एंड फैट और तीसरा यूनिट है डिटर्मिनेशन एंड आइड इंटिफिकेशन ऑफ नुक्लीक एसिड और लास्ट यूनिट है सिंथेसिस सिंपल ड्रक्स एंड मॉल्क्यूल्स ठीक है तो यह जो है चार यूनिट में आपको यह प्रेटिकल करने हैं तो हर एक यूनिट में कौन-कौन से एक्सपेरिमेंट उनको अब देख लेते हैं पहले यूनिट में आपको टोटल तीन एक्सपेरिमेंट करने होंगे इन तीनो यूएंट में दो experiment है और चौथे यूणिट में total तीन experiment है तो इस तरह यह जो है इतने प्रेटिकल करने total आप calculate करेंगे तो लगबग को जो है पंदर करीब आ जाएंगे ठीक है इस सेकंड सेमेस्टर में करने हैं इन सारे एक्सपेरिमेंट का जो है कैसे आपको लिखना है कैसे करना है इस सारे का जो है वीडियो अगर देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए